हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब के चैनल में और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके फोन पर जब भी आप सभी लोग कोई भी डॉकुमेंट्स को यहां पर जो है यहां पर यूज करते हैं तब आपको यह प्रॉब्लम आता है यहां पर लिगा रहता है unsupported elements will be changed or removed if you edit this document अगर आप यहां पर किसी भी documents को open करते हैं suppose आपके पास कुछ इस तरह के से documents available हैं और उसको आप यहां पर इस तरह के से open करते हैं मैं आपको example के साथ आपको बता रहा हूँ उसके बाद दोस्तो इस तरीके से आपको documents रहता है उसके बाद अगर आप यहाँ पे कोई जो है कहीं पे इस तरीके से edit कर देते हैं उसके बाद दोस्तो आप इसको जो है save करते हैं तब यहाँ पे आपको इस तरीके से यहाँ पर प्रॉब्लम आता है, तो basically अगर आप यहाँ पे यह जो बोर है, वही बोर है, कि आप यहाँ पे अगर किसी डाकुमेंट्स में कोई भी चेंजेस वगेरा करते हैं, कहीं पे जो है, यहाँ पे स्पेलिंग विश्टेक हो जाता ह यहाँ पर कुछ भी वगेरा रहता है, तो वहाँ पे आप अगर इसको चेंजेस करते हैं, तब यहाँ पे यह confirm करने के लिए आपको यहाँ पे बोला जाता है, basically यह एक error नहीं होता है, यह error नहीं है, यहाँ पे आपको यहाँ पे continue पे क्लिक करना है, यहाँ पे लिखा है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है, फिर आपको जो problem आ रहता है वो solve हो जाएगा, और बता दू मैं आपको कि यह error नहीं है, यह just आपको पूछ रहा है, कि आप यहाँ पे जो है, जो भी changes बगर आपने करी है, क्या उसको आप continue करना चाहते हैं, क्या आपको मतलब कि वैसे ही save क करना है कि नहीं, तो बस इस वीडियो में इतना ही गाईस, तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो लाइक कर दिजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए